आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने केंद्र सरकार के अंतर्गत नए भर्ती किए गए करीब इकहत्तर हजार कर्मियों को आज वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए नियुक्ति पत्र दिए। नवनियुक्त कर्मियों को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि सरकार प्रतिभाशाली और क्षमतावान युवाओं को उचित अवसर प्रदान करने के लिए वचनबद्ध है। प्रधानमंत्री श्री मोदी ने कहा कि आज नई नीति और कार्यनीति से देश में नए अवसरों के द्वार खुले हैं। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि भारत विश्व में सबसे तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्था है और दुनिया बड़ी उम्मीद के साथ भारत की ओर देख रही है। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने सभी चुने हुए कार्मिकों को बधाई दी। उन्होंने कहा कि सरकारी सेवा उन्हें राष्ट्र के विकास में योगदान करने का अवसर प्रदान करती है। प्रदेश में आज भोपाल, जबलपुर और रतलाम में रोजगार मेलों का आयोजन हुआ। भोपाल में केंद्रीय नागरिक उड्डयन और इस्पात मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कार्यक्रम को संबोधित किया। वहीं जबलपुर में केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर और रतलाम में केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार मुख्य अतिथि थे। जबलपुर में पश्चिम मध्य रेलवे द्वारा उत्सव भवन में रोजगार मेले का आयोजन किया गया, जिसमें विभिन्न विभागों में चयनित किए गए दो सौ उनतालीस युवक युवतियों को नियुक्ति पत्र सौंपे गए। कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि मौजूद रहे केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा कि देश के अमृतकाल में जिन युवाओं को सेवा करने का मौका मिल रहा है, वो पूरी निष्ठा से सेवा करें और इस यात्रा में अपना योगदान दें। अपने संबोधन के दौरान कृषि मंत्री ने प्रधानमंत्री द्वारा किए जा रहे देश हित के कार्यों का जिक्र करते हुए गौरवान्वित महसूस किया। भोपाल में सत्रह से छब्बीस अप्रैल तक अग्निवीर भर्ती परीक्षा का आयोजन किया जा रहा है। इसमें भोपाल समेत अन्य नौ जिलों के अभ्यर्थी शामिल होंगे। अग्निवीर भर्ती के लिए निर्धारित तिथियों में सेना भर्ती कार्यालय भोपाल के अंतर्गत प्रदेश के भोपाल, बैतूल, छिंदवाड़ा, हरदा, नर्मदापुरम, रायसेन, राजगढ़, सीहोर और विदिशा के अभ्यर्थियों की ऑनलाइन परीक्षा भोपाल में तीन केंद्रों पर आयोजित होगी। इस संबंध में सेना भर्ती कार्यालय से प्राप्त जानकारी के अनुसार परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र जारी हो चुके हैं। अभ्यर्थी अपना एडमिट कार्ड भारतीय सेना की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने जलियांवाला बाग नरसंहार के शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की। एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि जलियांवाला बाग में शहीद हुए लोगों का बेजोड़ साहस और बलिदान आने वाली पीढ़ियों को प्रेरित करता रहेगा। केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह ने भी जलियांवाला बाग गोलीकांड के शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की।
बात करेंगे मौसम की। प्रदेश में सूरज ने भी तीखे तेवर दिखाने शुरू कर दिए हैं। प्रदेश में कल सबसे अधिक 43 डिग्री सेल्सियस तापमान राजगढ़ में दर्ज किया गया, जो प्रदेश में सीजन का सबसे अधिक तापमान है। इसके साथ ही राजगढ़ लगातार दूसरे दिन देश के सबसे गर्म शहरों में पहले नंबर पर रहा। इससे पहले मंगलवार को भी राजगढ़ देश के गर्म शहरों में पहले नंबर पर था। राजधानी भोपाल में भी तेज गर्मी रही। इस संबंध में मौसम विभाग में वरिष्ठ मौसम विशेषज्ञ अजय शुक्ला ने बताया कि वर्तमान में प्रदेश के मौसम को प्रभावित करने वाली कोई मौसम प्रणाली सक्रिय नहीं है। आसमान साफ रहने के कारण तेज धूप निकल रही है। इससे गर्मी के तेवर तीखे होने लगे हैं। अब कुछ समाचार संक्षेप में। आगरमालवा कलेक्टर ने जिले के मंदिरों की शासकीय भूमि को राजस्व रिकॉर्ड में दर्ज करने के निर्देश दिए हैं। टीकमगढ़ में 11 से 25 अप्रैल तक राष्ट्रीय परिवार कल्याण कार्यक्रम के तहत मिशन परिवार पखवाड़ा मनाया जा रहा है। गुना में निर्धारित सीमा से अधिक तेल का स्टॉक पाए जाने पर कलेक्टर ने प्रबंधक रिलायंस मार्ट के विरुद्ध दो लाख उनतीस हजार रुपये से अधिक का जुर्माना लगाया है। शिवपुरी जिले में कलेक्टर ने अमर शहीद तात्या टोपे समाधि स्थल पर 18 और 19 अप्रैल को आयोजित होने वाले शहीद मेला के सुचारू संचालन के निर्देश दिए हैं। नर्मदापुरम जिले में आज भी तपिश जारी है। गर्मी से परेशान लोग नर्मदा नदी के सेठानी घाट सहित अन्य घाटों पर स्नान के लिए पहुंच रहे हैं। और सागर जिले के नरयावली थाना क्षेत्र में मोटरसाइकिल और स्कूटी सवार आपस में टकरा गए, जिसमें तीन लोगों की मौत हो गई। वहीं एक व्यक्ति घायल हुआ है। बुलेटिन में इतना ही। इजाजत दीजिए। नमस्कार।